असलाम आलेकुम विवर्स उमीद करता हूँ आप सब खैरेस से होंगे ठीक टाक होंगे वेलकम टू दानिशामत व्लॉक्स आज हम वोजूद हैं आईशा मंदिल फूड इस्ट्रीट पर आज हम ट्राय करने वाले हैं आईशा मंदिल का मशूर यूसुफ कलेजी वाले का बर्गर चलिए फिर यूसुफ भई से बात करते हैं और इनके प्राइज बगर आपको बताते हैं लोकेशन आपको सही तरीखे से बताते हैं वीडियो के एंड तक मेरे साथ बने रहेगा चलि करणी कवाब भर्गर होता है सकंद धर कलेजी बर्गर में कलेजी प्लेट एकनाव फेर के पाव हमारे पृसा ने इन जांता है पार द्चातु फेरा अंव्यजेड inh driving वाज़ो होती है иск अ in центр Industry कवा डिन इसके साथ रुपे का हैं एक पीज एक पीष साथ रुपए का बर ऑ पेका चेपली कबाब का यहां हो गया हो गया हो गया पंदरा अठारा साल हो गया मुझे अच्छा अच्छा पीवर्स को बताते हुआ जी जी अच्छा अच्छा शाम शे बजे आते हैं हम लोग थाड़े पांच शे बजे रात को ढाई तीन बेजट लग होते हैं हाँ जी जैसे आम कलेजी बिकती है ना उनसे बहुत अच्छी होती है मेरी अला जानता है साथ सुत्री यहां ना पानी मिलाता हूं ना टीमाटर का पेच ना लोकी का पेच मतलब यह चीजे में मिलाता है तिरी फराई कलेजी होती है सिकने दो ना यार दो रुपे महेंगा जितने ऐट्म होता है लेकिन चीज अच्छी होती है कि यह वाला लूज करते हैं यह जो बर्गर मैं इसको ट्राइब करता हूं फिर आपको इसका रिव्यू देता हूं चलिए पहले यूसुफ भाई से यहां की लोकेशन जा लेते हैं फिर उसके बाद इसका मैं खाके आपको रिव्यू देता हूं यूसुफ भाई थोड़ी सी लोकेशन बता हैं आश्या मंदिल पे किस तरफ है यह आश्या मंदिल किदाई उस्पिटल वाली गली में दमतल के बिलकुल सामने अगाखान बेकरी है उसके सामने वाली गली में आगाखान उस्पिटल वाली गली में चोटा आगाखान खिर यू तो वीवर्स मैंने अपना बर्गर खा लिया है बहुत ही जबदास स्पाइसिंग का बर्गर होता है जबदास कलेजी इनकी साफ सुतरी मैं बिल्कुल कहूंगा कि आप यहां पर आपका आना हो तो ज़रूर यह यूसुप भाई का कलेजी वाला बर्गर ज़रूर ट्राइ तो वीवर्स तरह की वीडियो आपको मिलती रहेंगी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो का लाइक जरूर कीजेगा इन्शालला मिलते रहेंगे पहर दी तरह की वीडियो के साथ अपना बहुत सारा खाल रखिएगा जब तरह की लिया लाफेस।